आज हम देखेंगे Pie Chart से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं और एक गलती। मिथ्या धारणा एक, अमित की कमाई चौबीस हजार रुपए है तथा समीर की कमाई पंद्रह हजार रुपए है। वे अपनी कमाई का कुछ हिस्सा व्यय करते हैं तथा कुछ हिस्सा बचाते हैं, जिसका विवरण इस प्रकार है। क्या आप बता सकते हैं कि दोनों में सबसे अधिक धनराशि कौन बचाता है? वीडियो रोककर प्रयास कीजिए। यहाँ अमित कितनी धनराशि बचाता है, इसे 60 डिग्री के कोण से और समीर कितनी धनराशि बचाता है, इसे 90 डिग्री के कोण से निरूपित किया गया है। कुछ बच्चे कोणों की तुलना करके यह सोचते हैं कि समीर अमित से अधिक धनराशि बचाता है। इस समझ से वे ऑप्शन दो जवाब देते हैं, जो कि गलत जवाब है। वे Pie Chart को संपूर्ण और उसके भागों के रूप में नहीं देखते हैं। यहाँ कुल कमाई संपूर्ण वृत्त यानी होल सर्कल से निरूपित की गई है। इस तरह से अमित द्वारा की जाने वाली बचत को निरूपित करने वाला कोण संपूर्ण वृत्त का 60 डिग्री बटे 360 डिग्री बराबर एक बटे छह भाग है। चूँकि Pie Chart में त्रिज्यखंड यानी सेक्टर ऑफ अ सर्कल का केंद्रीय कोण यानी सेंट्रल एंगल उसके द्वारा निरूपित सूचना के समानुपाती यानी प्रोपोर्शनल होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ अमित द्वारा की जाने वाली बचत उसकी कमाई का एक बटे छह भाग है, यानी कि अमित द्वारा की जाने वाली बचत एक बटे छह गुणा चौबीस हजार रुपये बराबर चार हजार रुपये है। इसी तरह क्या आप बता सकते हैं कि समीर द्वारा की जाने वाली बचत कितनी होगी? वीडियो रोककर ज्ञात कीजिए। चलिए हम बताते हैं। समीर द्वारा की जाने वाली बचत बटे समीर की कमाई बराबर 90 डिग्री बटे 360 डिग्री बराबर एक बटे चार। इस तरह से समीर द्वारा की जाने वाली बचत है एक बटे चार गुणा पंद्रह हजार रुपये बराबर तीन हजार सात सौ पचास रुपये। तो बताइए, दोनों में से कौन सबसे अधिक धनराशि बचाता है? बिल्कुल सही, अमित दोनों में से अधिक धनराशि बचाता है, इसलिए ऑप्शन एक सही जवाब है।
मिथ्या धारणा दो, मनदीप की कक्षा में 40 छात्र पढ़ते हैं। बीमारियों के चलते किसी दिन कक्षा में पाँच प्रतिशत छात्र नहीं आ पाए। यदि हमें उपस्थित और अनुपस्थित छात्रों की संख्या को पाई चार्ट में निरूपित करना हो तो क्या आप बता सकते हैं कि पाई चार्ट में अनुपस्थित छात्रों की संख्या को निरूपित करने के लिए त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण क्या होगा? कुछ बच्चे सवाल में क्या जानकारी दी गई है इसे समझ नहीं पाते। वे अनुपस्थित छात्रों की संख्या पाँच लेते हैं और इसे निरूपित करने के लिए त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण पाँच बटे चालीस गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर पैंतालीस डिग्री प्राप्त करते हैं। वे दिए सवाल का ऑप्शन दो जवाब देते हैं, जो कि एक गलत जवाब है। यहाँ हमें अनुपस्थित छात्रों की संख्या प्रतिशत में दी गई है। पाँच प्रतिशत का अर्थ है प्रत्येक सौ छात्रों में पाँच छात्र अनुपस्थित है। इस तरह से चालीस छात्रों में से पाँच बटे सौ गुणा चालीस बराबर दो छात्र अनुपस्थित है। यदि हम छात्रों की कुल संख्या 40 को एक संपूर्ण वृत्त से निरूपित करते हैं तो दो छात्रों को निरूपित करने के लिए त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण होगा दो बटे चालीस गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर अठारह डिग्री। इसलिए यहाँ सही जवाब ऑप्शन एक है। अब चलिए देखें पाई चार्ट बनाते समय की जाने वाली एक गलती। बच्चे पाई चार्ट बनाते समय विभिन्न त्रिज्यखंडों द्वारा क्या सूचना निरूपित की जा रही है, इसे दर्शाना भूल जाते हैं। इस गलती के कारण त्रिज्यखंड क्या निरूपित करता है, यह ज्ञात नहीं किया जा सकता और इससे सूचना प्राप्त करना कठिन हो जाता है। इसलिए पाई चार्ट के सभी त्रिज्यखंडों पर उनके द्वारा निरूपित सूचना को लिखना आवश्यक है। तो आज हमने देखी पाई चार्ट से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं और एक गलती।